Hello guys, welcome back to personal tutor. आज हम सभी यहाँ पर आ चुके हैं personal tutor के इस प्लेटफॉर्म में, जहाँ पर आप, मैं और हम सभी जैसे सारे टीचर्स, हम सभी के लिए एक अपॉर्चुनिटी है यहाँ पर पढ़ाने की। यहाँ 86 इंचेस BenQ smart board पर यहाँ आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ पढ़ाने के साथ सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाएंगी। तो आज हम एक ट्यूटोरियल लेने वाले हैं कि हम इस बोर्ड को कैसे ऑपरेट करेंगे। तो इसे ऑपरेट करने के अगर आपके माइंड में आप पढ़ाना चाहते हैं तो आप दो तरीके से पढ़ाएंगे। या तो आप यूज़ करेंगे स्मार्ट बोर्ड का एज अ वाइट बोर्ड, जहां आपको काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ मिलेंगी, या फिर आप पढ़ा सकते हैं पीपीटी के थ्रू। तो हम इन दोनों सेक्शंस को अलग अलग तरीके से समझेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे कि हमें वाइट बोर्ड कैसे यूज़ करना है। तो सबसे पहले आप यहाँ एक आइकन देख रहे होंगे इजी राइट का, इसमें आपको जाना है और आपके सामने वाइट बोर्ड खुल जाएगा। बेसिकली एक टीचर की नीड्स क्या होती हैं एक बोर्ड के लिए, पेन, इरेजर और इसी के साथ में अगर आप मैथ्स पढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए कुछ और एक्स्ट्रा टूल्स। तो स्टार्टिंग करते हुए हम देखेंगे पेन के लिए। तो यहाँ इस ऑप्शन में जाने पर जहाँ पर ये पेन का आइकन बना हुआ है, यहाँ पर आपको अलग अलग तरीके के पेन मिल जाएंगे। जैसे कि ये ब्लैक, अगर आप चेंज करना चाहते हैं इसका कलर, आपके पसंद का जो भी कलर है आप पिक करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर पिक किया रेड, तो यहाँ पर ये रेड आ गया। आप पेन की बिट को बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से बढ़ा सकते हैं। जैसे अगर मैं इसे बढ़ा देता हूँ तो ये और ज़्यादा विड्थ के साथ चलेगा। अब हम बात करेंगे कि इनको इरेज कैसे करते हैं। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, just you have to put your palm over here and that's it, we are done. It's very simple. और मैंने बताया था आपको मैथमेटिकल टूल्स के बारे में। तो यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि कैलकुलेटर। अगर आप किसी भी तरीके का शेप बनाना चाहते हैं तो शेप्स बना सकते हैं। मैं बहुत शॉर्ट में आपको समझा देता हूँ। जैसे अगर मैंने यहाँ पर 2 × 2 लिख दिया तो यहाँ पर आंसर अपने आप आ जाएगा 4, ये रहा। इसके बाद इसे क्लियर करके आप अलग कर सकते हैं। अगर आप किसी भी तरीके का शेप ड्रॉ करना चाहते हैं तो काफ़ी कन्वीनियंट रहेगा आपको ज्योमेट्री पढ़ाने के लिए। मैंने यहाँ पर ये सर्कल बनाया और ये सर्कल बनके तैयार है। नेक्स्ट, अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई भी लिखी हुई चीज़ आपको टेक्स्ट फॉर्मेट में मिल जाए तो उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है। You just have to write over here personal tutor, मैं यहाँ लिखता हूँ और आप देखेंगे कि कैसे ये एक टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। इस ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना है, then आप एक सर्कल बनाएंगे यहाँ पर और यहाँ पर आपको एक मैजिक वॉन्ड का ऑप्शन दिखेगा, इसे आप टच कर दीजिए और थोड़ी देर में आपका टेक्स्ट तैयार है। तो ये एक व्हाइट बोर्ड की बेसिक नीड्स थी जो आपको लग सकती हैं। I think ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल और ईजी होने वाला है, कन्वीनियंट होने वाला है आपके लिए। तो हम चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में, जहां पर हम समझने वाले हैं कि कैसे हम पीपीटीज़ को यूज़ करेंगे और पीपीटीज़ में अगर हमें कुछ लिखना है तो वो हम कैसे करेंगे। One more thing is there, अगर आप स्मार्ट बोर्ड में किसी स्लाइड को लाना चाहते हैं तो इसका भी ऑप्शन है आपके पास। आपको इस आइकन पर क्लिक करना है, यहाँ पर ये जो सेकंड आइकन है इस पर जाइएगा। यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज में या आप जो डिवाइस यूज़ कर रहे हैं या जो ड्राइव यूज़ करेंगे उसके जिस भी फोल्डर में वो फाइल सेव है आप उसमें जाएंगे और आप उसे सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पर इसे सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर ये मेरा जो डॉक्यूमेंट है खुल जाएगा। ये रहा आपका डॉक्यूमेंट। आपको इन स्लाइड्स को आगे पीछे करना है या डायरेक्टली स्क्रॉल करके किसी लास्ट स्लाइड में जाना है तो इसके लिए भी आपके पास ऑप्शंस हैं। यहाँ आप देख सकते हैं अगर आपको नेक्स्ट स्लाइड में जाना है तो आपको यहाँ टच करना होगा और आपकी स्लाइड एक एक करके आगे पीछे हो सकती है। लेकिन अगर डायरेक्टली जंप करके किसी और स्लाइड में आपको जाना है, जैसे मैं यहाँ पर अगर स्लाइड नंबर 2 पर हूँ तो इसके बाद मैं यहाँ से स्क्रॉल करके डायरेक्ट स्लाइड नंबर 10 पर जा सकता हूँ। I think आपके सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। तो अब हम चलेंगे कि पीपीटी को ऑपरेट करते हुए हमें कैसे आगे बढ़ना है। तो सबसे पहले पीपीटी फाइल को आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके लिए आपको यहाँ पर AMS files का ये आइकन दिख रहा होगा, इसे आपको खोलना है। इसे खोलने के बाद अगेन आपकी फाइल जहाँ सेव है आप वहाँ जा सकते हैं। जैसे मैंने अभी सेव की हुई है इंटरनल फोल्डर में, डाउनलोड फोल्डर के अंदर। यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे, ये मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया और ये मेरी पीपीटी यहाँ पर खुल गई है। बहुत ही इजी एक्सेस आपको मिल जाएगा सारी पीपीटी का तुरंत के तुरंत। और इसी में अगर आप किसी चीज़ को समझाना चाहते हैं या कुछ लिखना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं, तो ये जो आपको साइड में यहाँ पर आइकन दिख रहा है इसे आप टच करिएगा। ये जो लास्ट में एक पेंसिल का आइकन है इसे टच करिएगा और आपके सामने ये खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आप अपने पेन का कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको जो भी कलर चाहिए, और आप आपकी पीपीटी के ऊपर लिखना शुरू कर सकते हैं। आप जो भी चाहे लिख सकते हैं। और इन चीज़ों को समझा देने के बाद आपको अगर इसे क्लियर करना है तो जस्ट इस इजी ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और ये इरेज करके चला जाएगा। आपको जितने बार जिस स्लाइड में ज़रूरत पड़े आप उस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। ये ऑप्शन इस तरफ और इस तरफ, ये ऑप्शन दोनों तरफ अवेलेबल है।
आप जहां कन्वीनियंट फील करें आप वहां यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पर स्लाइड है, जैसे आप चाहें स्लाइड को स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं। और I think ये काफ़ी सफिशिएंट है एक टीचर के लिए कि कैसे वो एक पीपीटी में लिख सकता है, इरेज कर सकता है और उसे स्क्रॉल कर सकता है। साथ में आप कैसे व्हाइट बोर्ड को यूज़ करेंगे। तो ये था वीडियो कि कैसे आप इस benq के 86 स्मार्ट बोर्ड पर पढ़ा सकते हैं। और तो ये दोनों सेगमेंट कंप्लीट करने के बाद आप प्रॉपरली इस बोर्ड को ऑपरेट कर पाएंगे, काफ़ी इजीली ऑपरेट कर पाएंगे। सो that's it. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Signing off.